चलो बच्चों, तो आज हम लोग STATISTICS में चैप्टर नंबर 6 कंटिन्यू करें, जिसका नाम है PERMUTATION, COMBINATION AND BINOMIAL EXPANSION। देखो, इस चैप्टर में हमने PERMUTATION का टॉपिक देखा था और उसके आगे COMBINATION का टॉपिक हमने कंटिन्यू किया था। EXERCISE 6.2 के हम लोग सम्स देख रहे थे ना, बराबर ना, जिसके अंदर, जिसके अंदर हमने COMBINATION की बेसिक फार्मूला सीखी थी। पहले दो क्वेश्चन देखे थे और बेसिक फार्मूला सीखी थी। आज हम लोग उसके प्रॉब्लम सम शुरू करें टेक्स्ट बुक में से, लेकिन उससे पहले, उससे पहले एक छोटी सी बात समझे। देखो, आप लोगों को ध्यान है कि जब हम लोग PERMUTATION के सम्स कर रहे थे ना, तब PERMUTATION के सम्स में एक्चुअली तो फार्मूला पूरी आती है N P R equal to N factorial upon N minus R factorial. मतलब कि अगर हमें जो है वो टेन पी थ्री करना है, PERMUTATION की बात कर रहे हैं, टेन पी थ्री करना है तो एक्चुअली तो ये पूरी फार्मूला यूज करनी पड़ती थी ना, बरोबर ना। लेकिन उसका एक शॉर्ट मेथड भी देखा था हमने, देखा था ना प्रॉब्लम सम्स के लिए हमने एक शॉर्ट मेथड भी देखा था PERMUTATION में, कि जैसे टेन पी थ्री करना हो तो ऐसी पूरी फार्मूला में रखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट कर सकते हो कि टेन पी थ्री का मतलब ये हुआ कि टेन को थ्री डिजिट डिसेंडिंग ऑर्डर में मल्टीप्लाई, ऐसा ना, टेन को थ्री डिजिट डिसेंडिंग ऑर्डर में मल्टीप्लाई, मतलब टेन पी थ्री का answer हम लोग लिखते थे टेन मल्टीप्लाई नाइन मल्टीप्लाई एट, ऐसे ये डायरेक्ट answer लिखते थे कि नहीं, होता था ना ऐसा PERMUTATION का। वैसे ही COMBINATION में भी हम लोग कर सकते हैं कि COMBINATION की एक्चुअली फार्मूला तो N C R means N factorial upon में, अपॉन में आर फैक्टोरियल एंड ब्रैकेट में एन माइनस आर फैक्टोरियल, ऐसे होता है। एक्चुअली तो ये फार्मूला आती है, मतलब इसी में ही अगर मुझे ऐसा करना है टेन सी थ्री, तो कल हमने उसके सम्स देखे थे कि टेन सी थ्री का मतलब कि हाँ भाई इसमें पूरी फार्मूला में रखते हैं एन पे टेन आर पे थ्री, पूरा solution करते हैं, कल ऐसे देखा था ना। लेकिन अब इसमें भी पूरा solution करने की जरूरत नहीं है, शॉर्ट में हो सकता है। तो COMBINATION में शॉर्ट में कैसे करते हैं? COMBINATION में शॉर्ट में ऐसे करते हैं कि टेन सी थ्री मतलब पहले तो वही कि टेन को थ्री डिजिट डिसेंडिंग ऑर्डर में मल्टीप्लाई, टेन को थ्री डिजिट डिसेंडिंग ऑर्डर में मल्टीप्लाई मीन्स ऐसा ten nine eight and divide by, COMBINATION में आता है कि डिवाइड बाय नीचे थ्री है ना, तो थ्री को मल्टीप्लाई वन तक, थ्री टू वन, बराबर। COMBINATION में ये है, देखो PERMUTATION में हम लोग क्या करते थे, 10 को 3 डिजिट मल्टीप्लाई, 10 9 8, ये answer. लेकिन COMBINATION में अगर शॉर्ट में करना हो ना तो उसके लिए टेन सी थ्री में कि 10 को 3 डिजिट मल्टीप्लाई 10 9 8 और अपॉन में, अपॉन में जो 3 है उस 3 को भी 3 डिजिट मल्टीप्लाई, बराबर। ऐसे फिर जो इसका जो भी answer है, जो भी कैंसलेशन करके answer हो, बराबर ना। कोई भी ऐसा क्वेश्चन हो ना, जैसे सपोज ये करना है सेवन सी टू, अगर सपोज सेवन पी टू करना होता ना PERMUTATION, तो क्या करते हैं हम लोग कि 7 को 2 डिजिट मल्टीप्लाई, 7 मल्टीप्लाई 6, ये answer PERMUTATION का, बराबर। लेकिन अगर COMBINATION में ऐसा करना है सेवन सी टू, तो सेवन सी टू का मतलब होता है 7 को 2 डिजिट मल्टीप्लाई, 7 मल्टीप्लाई 6 और अपॉन में 2 को भी 2 डिजिट मल्टीप्लाई, 2 मल्टीप्लाई 1, फिर कैंसलेशन करके जो भी answer हो। समझ आ रहा है शॉर्ट में कैसे लिखना है, बराबर। कि जैसे अगर कभी ऐसे भी दिया हुआ हो कि भाई nine C four, nine C four, तो इसका मतलब ये कि 9 को 4 डिजिट मल्टीप्लाई, 9 8 7 6 और अपॉन में 4 को भी 4 डिजिट मल्टीप्लाई, 4 3 2 1, फिर कैंसलेशन करके जो answer मिले। समझ आई बात है? PERMUTATION और COMBINATION ये ध्यान रखना है इसमें। PERMUTATION में है ना, बस अपॉन में नहीं लिखते, उसमें टेन पी थ्री मतलब 10 को 3 डिजिट मल्टीप्लाई डायरेक्टली, जबकि COMBINATION में टेन सी थ्री मतलब 10 को 3 डिजिट मल्टीप्लाई और अपॉन में 3 को भी 3 डिजिट मल्टीप्लाई, जो यहाँ नहीं होता। समझ आई बात है? अब कल जैसे हमने सम्स किए थे पहले 6.2 में पहले 2 सम्स, उसमें इस फॉर्मूला का पूरा यूज़ कर रहे थे, लेकिन अब पूरा यूज़ नहीं करना है। अब प्रॉब्लम सम्स हैं तो ऐसे शॉर्ट में लिख सकते हैं ना, ध्यान रखना है इस बात को। और आपकी टेक्स्ट बुक निकालो, उसमें exercise 6.2, उसमें क्वेश्चन नंबर 3 देखें। 6.2 में क्वेश्चन नंबर 3 उनके सम्स करें हम लोग। तो जैसे क्वेश्चन 3 में लिखा हुआ है कि 8 candidates applied for 2 post of peon in a school, in how many ways can 2 peons be selected from 8 candidates. 8 candidates हैं, मतलब 8 लोगों ने अप्लाई किया है जॉब के लिए, पियून की जॉब के लिए, है ना, स्कूल में पियून की जॉब के लिए, लेकिन पियून के लिए 2 लोगों की जरूरत है। अप्लाई 8 लोगों ने किया है, लेकिन उसमें से सिलेक्ट करने 2 ही लोग, बराबर। तो उसका सिलेक्शन कैसे होगा? एट सी टू, 8 में से 2 लोगों को सिलेक्ट करना, ऐसा ना। ये पहला प्रॉब्लम सम दिया हुआ है, वो तो सिंपल दिया हुआ है कि नंबर 3 में लिख सकते हैं कि सिलेक्शन ऑफ, अब इसमें सिलेक्शन लिखेंगे, याद है पहले वाली पूरी एक्सरसाइज की थी, उस सब में अरेंजमेंट लिख रहे थे हम लोग, और यहाँ हम लोग क्या लिखेंगे, सिलेक्शन। सिलेक्शन लिखेंगे कि selection of Two peons out of, out of eight candidates, के आठ लोगों में से दो पियून, दो लोगों को सिलेक्ट करना है, ऐसी बात हुई ना। तो इसका मतलब यहाँ पे अगर बताएँ ना हम लोग तो एन इक्वल टू हो गया एट, के टोटल आठ लोग हैं, n equal to eight and number of selection, R मतलब यहाँ पे नंबर ऑफ सिलेक्शन, PERMUTATION में होता था नंबर ऑफ प्लेस, अब यहाँ COMBINATION में होगा नंबर ऑफ सिलेक्शन, कितने लोगों को सिलेक्ट करना है, बराबर। तो आर इक्वल टू कितना होगा, टू होगा, कि दो लोगों को सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो उसका डायरेक्ट answer क्या लिख सकते हैं कि सो उसका answer मिल सकता है एट सी टू। क्या answer मिलेगा, एट सी टू, बराबर ना, कि आठ में से दो लोगों को सिलेक्ट करना है, एट सी टू। और उसका answer कैसे लिख सकते हैं, जैसे अभी मैंने शॉर्ट मेथड बताई वैसे, कि अब ये पूरी फार्मूला लगाने की ज़रूरत नहीं है कि जो एन सी आर की पूरी फार्मूला है, पूरी फार्मूला से करोगे तो भी answer वही आएगा, लेकिन अब पूरी फार्मूला की ज़रूरत नहीं है, आप शॉर्ट में ही करो कि जैसे एट सी टू तो उसको लिख सकते हैं एट को two digit multiply, eight multiply seven, और अपॉन में, अपॉन में टू को भी टू डिजिट मल्टीप्लाई, COMBINATION में अपॉन में भी लिखेंगे टू को भी टू डिजिट मल्टीप्लाई, जिसमें कैंसिल करना हो तो कैंसिल करो, नहीं तो ऊपर मल्टीप्लाई नीचे मल्टीप्लाई करके दोनों का डिवाइड करो कैलकुलेटर से, दोनों सही है। कि अगर कैंसिल करें तो ये कट होगा टू फोर ज़ा और ऊपर फोर मल्टीप्लाई सेवन ट्वेंटी एट, कितना answer आ जाएगा ट्वेंटी एट। मतलब आठ में से दो लोगों को सिलेक्ट करना है ना, तो उसमें पॉसिबिलिटीज़ हैं ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट वेज में उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। समझ आई बात, सिंपल है ना सिलेक्शन। ऐसे ही उसके बाद फोर्थ वाला क्वेश्चन भी देखें कि देखो क्वेश्चन नंबर फोर में क्या दिया हुआ है, उसमें लिखा हुआ है कि five countries participate in a cricket tournament. In a first round every country play a match with the other country, then how many matches will be played in this round. अब एक क्रिकेट टूर्नामेंट है जिसमें पांच जो है वो क्रिकेट टीम्स या पांच कंट्रीज वो पार्टिसिपेट कर रही है, पांच अलग-अलग देश उस क्रिकेट के लिए पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जिसमें फर्स्ट राउंड में हर कोई एक दूसरे के साथ खेलेगा, हर कंट्री दूसरे कंट्रीज के साथ मैच खेलेगी, तो फर्स्ट राउंड में टोटल कितनी मैच हो सकती है। तो इसमें जो होगी ना, तो इसमें देखो पांच कंट्रीज हैं, एक दूसरे के साथ खेलेगी, मतलब हमेशा हर मैच में कितने कितने होते हैं, दो दो ही टीम होती है ना, कभी तीन टीम एक साथ खेलती है, कभी एक टीम अकेली खेलेगी, पॉसिबल ही नहीं है। क्रिकेट मैच जब होती है तो उसमें कितनी टीम एक साथ खेलती है, दो टीम, मतलब हमेशा हमें पांच में से दो सिलेक्ट करने हैं।
क्या सिलेक्ट करना है? पाँच में से दो, कि भाई पाँच कंट्रीज हैं उनमें से दो दो कंट्रीज करके सिलेक्ट करनी है, कि भाई हर एक मैच में दो दो कंट्रीज तो सिलेक्ट करनी होगी ना, फिर पता चलेगा कि टोटल कितनी मैचेस होगी। मतलब यहाँ पर कैसे होगा, नंबर फोर में ऐसे लिख सकते हैं कि selection of, selection of two countries, selection of two countries out of, out of five countries, कि पाँच में से दो देश सिलेक्ट करने हैं, क्योंकि मैच खेलने के लिए दो ही देशों की जरूरत है ना, बराबर ना, मतलब दो टीम की जरूरत है ना, एक अकेले भी नहीं, या तीन या चार भी साथ में नहीं खेल सकते, दो दो करके ही खेलेंगे। मतलब यहाँ पर एन इक्वल टू हो गया फाइव, कि टोटल फाइव कंट्रीज हैं, और उसमें से number of selection R equal to हो गया टू, तो इसका answer बन जाएगा फाइव सी टू। क्या बन जाएगा answer? Five C two. तो इसका मतलब फाइव सी टू का answer कि फाइव को two digit multiply, five multiply four, और अपॉन में टू को भी two digit multiply, two multiply one, बराबर। तो उसके हिसाब से, उसके हिसाब से जो है वो ये टू को इससे कट करें कि टू टू ज़ा और फाइव मल्टीप्लाई टू टेन, इसका मतलब पहले राउंड में टोटल टेन मैचेस होगी, बराबर ना। पाँच कंट्रीज हैं, हर देश को एक दूसरे के साथ खेलना है, तो टोटल कितनी मैचेस होगी? टेन मैचेस होगी उसमें, है कि नहीं? ऐसे ही सिलेक्शन करना होगा ना कि पाँच में से दो दो कंट्री सिलेक्ट करेंगे, तो ये पता चला। इसको जो है वो सिंपल लॉजिक से भी फाइंड कर सकते हैं कि समझो पाँच कंट्रीज हैं, A B C D E, ये पाँच देश हैं, हर देश को एक दूसरे के साथ मैच खेलनी है। मतलब पहले ए और बी मैच खेलेंगे, फिर ए और सी मैच खेलेंगे, ए को सी के साथ भी खेलना है, फिर ए को डी के साथ भी खेलना है, ए को ई के साथ भी खेलना है, ऐसा ना। फिर बी को, कि बी, अब बी ए के साथ नहीं होगा क्योंकि वो तो हो गया ना ये मैच ए और बी। अब बी को सी के साथ खेलना है, अब बी को डी के साथ खेलना है, और बी को ई के साथ खेलना है, सब एक दूसरे के साथ खेलेंगे। फिर सी को डी के साथ खेलना है, सी को ई के साथ खेलना है, बराबर, और फिर डी को, कि डी को ई के साथ खेलना है। तो मतलब टोटल देखो कि टोटल टेन सिलेक्शंस हुए, टेन मैचेस होगी ना उसमें, हर देश एक दूसरे के साथ खेलेगा। तो ऐसा लॉजिक, पाँच थे उसमें से दो सिलेक्ट करने हैं तो दस मैचेस हो गए, पर उसको ऐसे न लिखना हो तो सिंपल, इसीलिए तो ये COMBINATION की फार्मूला यूज होती है ना, बरोबर ना, कि भाई पाँच में से दो कंट्री सिलेक्ट करो तो टोटल टेन मैचेस होगी।
समझ आई बात? तो जैसे थर्ड एंड फोर्थ क्वेश्चन किया ना, तो अब उसके बाद फिफ्थ वाला क्वेश्चन देखें, इसे रफ करें और फिर फिफ्थ वाला क्वेश्चन देखो कि अब, अब जैसे क्वेश्चन नंबर 5 दिया हुआ है कि क्वेश्चन नंबर 5 में लिखा हुआ है कि there are 200 items in a box and 5% of them are defective. In how many ways can 3 items can be selected from the box so that all the items selected are defective? यहाँ पर दिया हुआ है कि टोटल 200 आइटम्स हैं जिसमें से 5% डिफेक्टिव हैं, तो 200 के 5% गिनो, मतलब वो होते हैं 10, कि 200 में से 10 डिफेक्टिव हैं और उन 10 में से 3 को सिलेक्ट करना है, ठीक है ना। जो 3 आइटम्स हमें सिलेक्ट करने हैं ना, वो लिखा हुआ है कि लास्ट में लिखा है ना that all the item selected are defective. जो 3 सिलेक्ट करने हैं वो सब कैसे सिलेक्ट करने हैं हमें, डिफेक्टिव सिलेक्ट करने हैं। मतलब क्या ऐसे होगा कि यहाँ पर नंबर 5 में अगर लिखें कि टोटल आइटम्स वो 200 है, वो ठीक है कि टोटल आइटम्स 200, उसमें से डिफेक्टिव अगर देखें कि डिफेक्टिव आइटम्स तो वो 200 के फाइव परसेंटेज, फाइव परसेंटेज लिखा हुआ है ना, तो 200 के 5% मतलब कितने हो जाते हैं, 10 हो जाते हैं। डायरेक्ट लिख सकते हैं ना कि भाई डिफेक्टिव आइटम्स 10 है। तो अब जो हमें सिलेक्शन करना है ना, तो उसके लिए ऐसे लिख सकते हैं कि selection of 3 items out of, out of 10 defective items, कि उन डिफेक्टिव में से ही 3 हमें सिलेक्ट करने हैं। ऐसा क्लियरली लिखा हुआ है कि जो 3 सिलेक्ट करने हैं वो तीनों डिफेक्टिव ही होने चाहिए। तो डिफेक्टिव तो उन 10 में से ही 3 को सिलेक्ट करना पड़ेगा ना हमें, बराबर ना। उसमें 200 का काम थोड़ी है कि उन 10 में से ही 3 को सिलेक्ट करना है। मतलब कि यहाँ पर n इक्वल टू 10 हुआ और r इक्वल टू 3, कि टोटल नंबर 10 हुए। यहाँ जो डिफेक्टिव सिलेक्ट करने हैं उसके हिसाब से टोटल 10 हुआ और उनमें से नंबर ऑफ सिलेक्शन कितने करने हैं, तो 3 करने हैं उसमें, ठीक है। तो इसका solution क्या हो जाएगा, ten C three, ten C three, 10 में से 3 को सिलेक्ट करना है, तो टेन सी थ्री का answer लिख सकते हैं हम लोग कि 10 को 3 डिजिट मल्टीप्लाई, 10 मल्टीप्लाई 9 मल्टीप्लाई 8, बराबर। और अपॉन में, अपॉन में 3 को भी 3 डिजिट मल्टीप्लाई, कि 3 को 3 डिजिट मल्टीप्लाई, 3 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 1, ओके। तो उसके बाद जो कट करना हो तो कट करो, नहीं तो ऊपर मल्टीप्लाई और नीचे मल्टीप्लाई करके डिवाइड करो। यहाँ अगर कट करें तो 3 से कट होगा, 3 थ्री ज़ा, 2 से कट होगा, 2 फोर ज़ा, बरोबर। और इन सब का मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई मीन्स थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और ट्वेल्व मल्टीप्लाई टेन, तो answer मिल जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो दस में से अगर तीन को सिलेक्ट करना है ना हमें, तो उसकी पॉसिबिलिटीज़ यहाँ वन हंड्रेड ट्वेंटी वेज में उसे सिलेक्ट कर सकते हैं। दस में से तीन डिफेक्टिव आइटम सिलेक्ट करने हैं तो वन हंड्रेड ट्वेंटी टाइप्स में उसे सिलेक्ट कर सकते हैं, बरोबर। समझ आ रहा है ना? इजी है COMBINATION, कोई हार्ड नहीं है ये, एकदम सिंपल सम्स है, बस थोड़ा दिमाग खोल कर सम्स करो, बरोबर। अब फिफ्थ के बाद सिक्स्थ वाला क्वेश्चन देखें कि जैसे क्वेश्चन नंबर सिक्स में दिया हुआ है, in how many ways can three clerk and one peon be selected from fourteen clerk and six peon working in a bank. अब ये समझो कि भाई एक बैंक में तीन क्लर्क और एक पियून सिलेक्ट करना है और उसके सामने हैं फोर्टीन क्लर्क और सिक्स पियून, मतलब इसमें फोर्टीन क्लर्क में से तीन क्लर्क सिलेक्ट करने हैं एंड सिक्स पियून में से एक पियून सिलेक्ट करना है। ऐसे हुआ ना, बरोबर ना? कि यहाँ पर देखो इसे लिखेंगे ऐसे सिंपल सा ये लिखेंगे शॉर्ट में, इसके सब सम ऐसे ही शॉर्ट में होंगे कि नंबर सिक्स में ऐसे लिख सकते हैं कि टोटल सिलेक्शन, इसमें डायरेक्टली लिख सकते हैं कि टोटल सिलेक्शन में यहाँ पर पहले जो क्लर्क सिलेक्ट करना है ना, कि क्लर्क कितने सिलेक्ट करने हैं, तीन क्लर्क सिलेक्ट करने हैं फोर्टीन क्लर्क में से, तो उसके लिए ऐसे लिख सकते हैं कि three clerks out of, out of fourteen clerks, बराबर। फोर्टीन में से तीन सिलेक्ट करने एंड, एंड दूसरा पियून, तो पियून छः में से एक पियून सिलेक्ट करना है, तो उसके लिए लिखेंगे कि and one peon out of six peons, बराबर, कि छः पियून में से एक। अब यहाँ ये भी चीज़ ध्यान रखो बेटा कि सिलेक्शन में जब भी ऐसा सिलेक्शन करना हो ना तो उसमें भी एंड और और ध्यान रखते हैं। अब PERMUTATION में भी मैंने बताया था एंड और और, लेकिन PERMUTATION में नाइन्टी नाइन परसेंटेज एंड ही आता था, और की कंडीशन आती ही नहीं थी उसमें, बराबर ना, सब में एंड की कंडीशन आती थी ऐसे ही। लेकिन अब जो COMBINATION है तो COMBINATION में दोनों कंडीशन आ सकती है, एंड की भी एंड और की भी, वो आएगी इसके बाद वाले क्वेश्चंस में ही होगा, ध्यान देना। और इसलिए जब भी ऐसी कंडीशन हो ना तो सिलेक्शन के लिए ऐसे ब्रैकेट में लिखा करो तो समझने में भी इजी होगा। आप सेंटेंस वाइज भी इसे लिख सकते हो कि total selection for three clerk out of fourteen clerk and one peon out of six peon. आप लोग उसे पूरा सेंटेंस वाइज भी लिख सकते हो इसी कंडीशन को, लेकिन अगर ब्रैकेट में लिखोगे ना तो आगे काउंटिंग में इजी होगा, आगे वाले सम्स में भी ऐसे आएँगे। ब्रैकेट में लिखो तो वो इजी है, एंड एंड और भी पता चलेगा उसमें।
बरोबर। तो देखो अब इसमें अगर लिखें ना हम लोग कि जैसे पहले सिलेक्ट करना है थ्री क्लर्क आउट ऑफ फोर्टीन, तो उसके लिए क्या लिख सकते हैं, फोर्टीन सी थ्री ऐसा लिख सकते हैं ना। अब हर एक में एन और आर न बताएं तो भी चलेगा, डायरेक्ट लिख सकते हैं कि नहीं कि थ्री क्लर्क आउट ऑफ फोर्टीन, फोर्टीन में से तीन सिलेक्ट करने हैं तो फोर्टीन सी थ्री, ऐसी इसकी कंडीशन हो जाएगी। एंड, एंड मतलब multiply one peon out of six peons, तो one peon out of six means के सिक्स सी वन, ऐसा होगा ना, सिक्स सी वन। समझ आ रही है ना बात कि देखो सिलेक्शन में ऐसा ही दिया हुआ था, इसलिए मैंने डायरेक्ट पहले ऊपर टोटल सिलेक्शन ही लिख दिया, क्योंकि अलग-अलग से अभी तक जो सिलेक्शन था ना उसमें ऐसे था कि देखो इस टेन में से ही थ्री सिलेक्ट करने थे, टेन डिफेक्टिव में से ही तीन आइटम्स, ऐसा तो नहीं था कि डिफेक्टिव में से अलग और जो नॉन डिफेक्टिव हैं उसमें से अलग सिलेक्ट करो, ऐसा था अलग-अलग नहीं था ना। इससे पहले वाले भी था कि भाई जैसे पियून सिलेक्ट करने थे हमें, जो पहले सेक-, थर्ड क्वेश्चन था, तो उसमें भी बस सीधा ही था, आठ में से दो पियून सिलेक्ट करने हैं, डायरेक्ट कर रहे थे ना कि किसी में भी ऐसा था इसकी तरफ पियून अलग क्लर्क अलग करो। जब ऐसे अलग-अलग हो ना तो डायरेक्ट लिख सकते हो कि टोटल सिलेक्शन, जिसमें ये ब्रैकेट में अलग-अलग बता देंगे कि यहाँ फोर्टीन में से तीन क्लर्क सिलेक्ट करने हैं तो फोर्टीन सी थ्री, एंड ये छः में से एक पियून सिलेक्ट करना है तो सिक्स सी वन, फिर उसका solution करो।
अब फोर्टीन सी थ्री का solution कैसे होगा, तो फोर्टीन सी थ्री का solution करते हैं भाई, फोर्टीन को थ्री डिजिट मल्टीप्लाई, फोर्टीन थर्टीन ट्वेल्व, और अपॉन में थ्री को भी थ्री डिजिट मल्टीप्लाई, कि थ्री को भी थ्री डिजिट मल्टीप्लाई, थ्री टू वन, बराबर, और मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई सिक्स सी वन, तो सिक्स को वन डिजिट मल्टीप्लाई सिक्स ही होगा, सिक्स सी वन है तो उसका answer तो सिक्स ही रहेगा ना, बराबर ना। यहाँ थ्री डिजिट था तो फोर्टीन को थ्री डिजिट मल्टीप्लाई, अब सिक्स को वन डिजिट मल्टीप्लाई तो सिक्स ही रहेगा वो तो, ठीक है। अब, अब इसका solution करेंगे। अब इनमें solution करें तो देखो जैसे इस कट करना हो तो कट कर सकते हैं ना, ये थ्री फोर ज़ा ये कट होगा कि टू टू ज़ा, बराबर। अब इनका मल्टीप्लाई, तो इनका मल्टीप्लाई फोर्टीन थर्टीन और टू, तो fourteen multiply thirteen multiply two, thirteen multiply two twenty six, और ट्वेंटी सिक्स मल्टीप्लाई फोर्टीन तो वो हो जाएगा three hundred sixty four, three sixty four, और थ्री सिक्सटी फोर मल्टीप्लाई सिक्स, पीछे मल्टीप्लाई सिक्स, तो थ्री सिक्सटी फोर मल्टीप्लाई सिक्स करें तो उसका answer आ जाएगा टू वन एट फोर।
बराबर, 2184। मतलब ये जो सिलेक्शन था ना इसमें कि हमें 14 में से 3 क्लर्क सिलेक्ट करने थे और 6 में से 1 पियून सिलेक्ट करना था, तो उसमें टोटल सिलेक्शन 2184 टाइप्स में हो सकता है, बराबर ना। टोटल सिलेक्शन कितना है, इतने टाइप्स में हो सकता है। आ रही बात समझ में, क्लियर? तो देखो जैसे सिक्स्थ वाला देखा ना, तो अब उसके साथ ही फिर सेवन्थ वाला क्वेश्चन भी देखें, इसे अच्छी तरह से लिखो तो फिर सेवन्थ वाला देखें उसमें, बराबर। देखो कि अब, अब जैसे क्वेश्चन नंबर 7 दिया हुआ है, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना, ध्यान से समझना है इसमें कि जैसे क्वेश्चन नंबर 7 में लिखा हुआ है कि there are 3 white and 5 pink flowers in a box and in how many ways can number 1 3 flowers of same colour be selected and number 2 2 flowers of different colours be selected. अब इसके अंदर ही दो क्वेश्चन दिए हुए, दो सिचुएशन है, दोनों को अलग-अलग फाइंड करना है। इसमें ऐसा दिया हुआ है कि हमारे पास 3 वाइट फ्लावर हैं और 5 पिंक फ्लावर्स हैं। मतलब अगर क्वेश्चन 7 में अगर ऐसा लिख दें ना तो टोटल हमारे पास 3 वाइट फ्लावर्स हैं एंड 5 पिंक फ्लावर्स हैं। ये सिर्फ कंडीशन कि ठीक है ये दिया हुआ है हमें। अब उसमें जो पहला क्वेश्चन शुरू करें तो पहले क्वेश्चन के लिए कंडीशन ऐसी दी गई है कि 3 फ्लावर्स सिलेक्ट करने हैं, 3 फ्लावर्स ऑफ सेम कलर भी सिलेक्टेड। 3 फ्लावर सिलेक्ट करने हैं और तीनों सेम कलर के होने चाहिए। मतलब देखो हमारे पास 3 वाइट फ्लावर हैं, 5 पिंक फ्लावर हैं, उनमें से 3 फ्लावर सिलेक्ट करने हैं लेकिन तीनों सेम कलर के होने चाहिए। तो मतलब वो तीनों वाइट सिलेक्ट करें तो भी हो सकता है ना, बराबर, तीनों सेम कलर के, मतलब या तो तीनों वाइट सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर तीनों पिंक सिलेक्ट कर सकते हैं, बराबर ना। अब यहाँ पर या फिर मीन्स और की कंडीशन आई, ये फर्स्ट टाइम आया आपका और की कंडीशन। अब इसमें एंड नहीं है, आपको 3 फ्लावर सिलेक्ट करने हैं और तीनों सेम कलर के होने चाहिए, और इसमें मेंशन है कि तीनों वाइट ही होने चाहिए या तीनों पिंक ही होने चाहिए, ऐसा कुछ मेंशन है कि भाई इस पिंक में से ही 3 सिलेक्ट करने, ऐसा मेंशन है? नहीं है। इसमें दिया हुआ है तीनों सेम कलर के होने चाहिए, तो सेम कलर तो कोई भी हो सकते हैं, या तो तीनों वाइट हो सकते हैं या तो तीनों पिंक हो सकते हैं, हो सकता है ना ऐसा, तीनों हो सकते हैं ना। कंडीशन समझ में आ रही है। अब इसमें और आया कि या तो वाइट या फिर पिंक, मतलब जो 3 फ्लावर सिलेक्ट करने हैं तो इसमें हम लोग टोटल सिलेक्शन लिख सकते हैं कि टोटल सिलेक्शन अलग-अलग सिलेक्शन है ना, तो इसलिए ऊपर लिख सकते हैं कि पहले में टोटल सिलेक्शन, तो उसमें लिख सकते हैं कि 3 white flowers, 3 white flowers out of out of three white flowers, के जो वाइट फ्लावर्स हैं उन्हीं में से ही तीन सिलेक्ट करें, तीन फ्लावर सिलेक्ट करने हैं तो वो तीनों वाइट होने चाहिए। अब है तीन ही वाइट, तो three white flower out of three white flowers, और अब इसमें आया और, या फिर कि three pink flowers, three pink flowers out of, out of five pink flowers, बरोबर, फाइव पिंक फ्लावर्स हैं तो उनमें से थ्री सिलेक्ट कर सकते हैं ना। समझ आई बात है? अब यहाँ और की कंडीशन बनी ना हमारी कि तीन फ्लावर सेम कलर के सिलेक्ट करने हैं, तो या तो तीनों वाइट फ्लावर सिलेक्ट कर सकते हैं उस तीन वाइट में से ही, या तो फिर तीन पिंक फ्लावर सिलेक्ट कर सकते हैं फाइव पिंक फ्लावर्स में से। समझ आया बात है? ठीक है। और, और की कंडीशन हो तो दोनों में क्या करते हैं, तो दोनों में प्लस करते हैं अब, ठीक है ना। और की कंडीशन है तो अब प्लस किया जाएगा, मतलब इसमें ऐसा होगा आगे का solution कि देखो थ्री फ्लावर सिलेक्ट करने थ्री में से ही, इस ब्रैकेट में देखो कि three white flower out of three white flowers, तो तीन में से तीन सिलेक्ट करना है तो उसका हुआ थ्री सी थ्री, क्या गिना जाएगा उसे, थ्री सी थ्री, और, और, और मतलब प्लस, अब यहाँ plus and three pink flowers out of five pink flowers, के पाँच में से तीन सिलेक्ट करने हैं, पाँच में से तीन, तो इसका मतलब उसमें होगा फाइव सी थ्री, पाँच में से तीन सिलेक्ट करने हैं तो फाइव सी थ्री हुआ, बरोबर, ऐसे हुआ कि नहीं। अब इसका solution, कि solution में ध्यान देना, दोनों का प्लस करना है, कि पहले थ्री सी थ्री, तो इनका अगर solution करें तो देखो थ्री को थ्री डिजिट मल्टीप्लाई, थ्री टू वन, और अपॉन में इस थ्री को भी थ्री डिजिट मल्टीप्लाई के थ्री टू वन, बरोबर, प्लस, प्लस इसमें अलग से कि फाइव को थ्री डिजिट मल्टीप्लाई, फाइव को थ्री डिजिट मल्टीप्लाई, फाइव फोर थ्री, और अपॉन में थ्री को थ्री डिजिट मल्टीप्लाई, थ्री टू वन, बरोबर, ऐसा हुआ ना। देखो थ्री को थ्री डिजिट मल्टीप्लाई करना है तो वही होगा और नीचे भी वही। ये तो हमने आगे रूल में भी बताया था कि थ्री सी थ्री हो ना, मतलब एन और आर दोनों सेम हो तो उसका answer वन हो जाएगा, हमने पहले ये रूल में बताया था। और ना भी ध्यान हो तो डायरेक्ट कर सकते हैं ना, थ्री को थ्री डिजिट मल्टीप्लाई और नीचे भी थ्री को थ्री डिजिट मल्टीप्लाई, सब कट हो जाएँगे, थ्री टू वन सब कट हो जाएगा, बचेगा सिर्फ वन। प्लस, प्लस यहाँ पे अगर कैंसलेशन करें तो देखो थ्री थ्री कट, टू से ये कट हो जाएगा, टू टू ज़ा, तो फाइव मल्टीप्लाई टू तो टेन, एंड वन प्लस टेन तो answer इलेवन।
मतलब ये जो हमें सिलेक्शन करना था ना कि तीन वाइट फ्लावर होने चाहिए, मतलब तीन फ्लावर होने चाहिए, या तो वाइट या तो पिंक तीनों, तो उसमें 11 वे में सिलेक्शन कर सकते हैं हम लोग। समझ आया? अब और की कंडीशन क्लियर हुई ना। अब इसके बाद जैसे और की कंडीशन हुई तो वैसे ही अब सेकंड वाला जो क्वेश्चन दिया हुआ है, इसी में, इसी में जो सेकंड दिया हुआ है उसमें ऐसा लिखा हुआ है two flower of different colour भी सिलेक्टेड। अब तीन नहीं, दूसरी कंडीशन अलग से सम दिया हुआ, अब दो ही फ्लावर सिलेक्ट करने हैं और दोनों अलग-अलग कलर के होने चाहिए। दो फ्लावर सिलेक्ट करने और दोनों अलग-अलग कलर के होने चाहिए, मतलब एक वाइट होना चाहिए और एक पिंक होना चाहिए, है ना, एक वाइट एंड एक पिंक। तो अब इसमें कौन सी कंडीशन आएगी, एंड की कंडीशन आएगी, बरोबर ना। इसमें दो ही फ्लावर सिलेक्ट करने हैं और वो दोनों अलग-अलग कलर के होने चाहिए, मतलब दोनों वाइट तो नहीं हो सकते, दोनों पिंक भी नहीं हो सकते, दोनों अलग-अलग चाहिए, मतलब एक वाइट होगा और एक पिंक होगा, ठीक है ना। तो इसमें कौन सी कंडीशन, एंड आएगा कि one white and one pink. समझ आई बात? तो इसमें एंड की कंडीशन बनेगी ना। तो सेकंड वाले में ऐसा लिख सकते हैं कि टोटल सिलेक्शन में, टोटल सिलेक्शन के लिए हम लोग लिख सकते हैं उसमें कि पहले ब्रैकेट में लिख सकते हैं कि one white flower out of, out of three white flower, कि तीन में से एक वाइट सिलेक्ट करें, एंड अब इसमें एंड आएगा कि एंड उसके बाद one pink flower out of, out of five pink flowers, बराबर, पांच में से एक ये पिंक सिलेक्ट करें, ऐसा हुआ ना। और फिर इसका solution भी ऐसा ही करेंगे कि देखो तीन में से एक वाइट सिलेक्ट करना है, मतलब उसका answer आएगा थ्री सी वन, तीन में से एक सिलेक्ट करना है, एंड, एंड मतलब मल्टीप्लाई, इसमें पांच में से एक सिलेक्ट करना है, पांच में से एक पिंक, तो उसका फाइव सी वन, ऐसे, बराबर। तो यहाँ पर इनका जो solution लिखे थ्री सी वन, तो थ्री सी वन का थ्री लिखा जाता है, वन है तो वही लिखा जाएगा ना, three, and five C one, तो फाइव सी वन का भी सिर्फ फाइव लिखा जाएगा, और एंड है मतलब मल्टीप्लाई, थ्री मल्टीप्लाई फाइव फिफ्टीन, मतलब जो हमें दो फ्लावर सिलेक्ट करने हैं ना वो फिफ्टीन वे में सिलेक्ट कर सकते हैं। समझ आया? समझ आया? अब और, और एंड की कंडीशन कैसे होती है वो क्लियर हुआ ना। तो इस सम को ध्यान से देखना, और आज जैसे सम्स किए ना अब ऐसे ही उसके आगे के क्वेश्चंस वो अब हम लोग अगले वीडियोस में देखेंगे। Okay, thank you.